हल्दवानी में आज ट्रांसपोर्ट नगर ब्यापारी एसोशेशन के द्वारा कोरोना काल में कारे कर रहे पुलिस कर्मियों को फूल माला पहना कर सम्मानित किया गया ब्यापारियों द्वारा यहां शेहर के कालढ़ूंगी चौराहे पर ट्रैफिक पुलिस हल्दवानी की टीम को फूल माला पहनाई गई इसके बाद सभी पुलिस कर्मियों को स्मृति चिन भेट कर उनका सम्मान किया गया इस मौके पर ब्यापारी एसोशेशन के अध्यक्ष अमरजीत सिंग सेथी ने बताया कि कोरोनम हमारी के दौरान कारी कर रहे योधाओं का सम्मान करें और जो भी उनके द्वारा निर्देश दिये जा रहे हैं उनका पालन करें वही सम्मानित किये गए पुलिस कर्मियों ने भी व्यापारियों का आभार व्यक्त किया कोरोनम हमारी के संख्रमन से बचाओं के लिए लौकडाउन होने से काफी समय तक लगातार बाजार बंद रहने के कारण बागिश्वर के ब्यापारी परिशान हो गए है ब्यापारियों का कहना है कि ब्यापार बहुत धीमा चल रहा है और मार्केट में कस्टमर भी बहुत कम है जिससे उनके सामान की बिकणी नहीं हो पा रही है वहीं बागिश्वर के ग्रीन जोन में सामिल होने पर दुकान खोलने की छूट मिलने के बाद ग्रहकों की कमी से ब्यापारियों के सामने आर्थिक संकट आ गया है हमारी समवादता लता प्रशाद ने की ब्यापारियों से बादचीत, क्या कहते हैं ब्यापारी आए सुनते हैं उनकी जुबनी देखे बागेश्वर नगर में जब से लोग लाउन चला है और मार्किट खुली है जी दिन से ब्यापार बहुत मंदा हो गया है और इस्तिती यह है कि मकान मालिक तो अपना किराया छोड़ ने रहा है वो तो पूरा किराया ले रहे है जो हमारे सरकारी दुकाने utaca की दुकाने है नगर पाली का भी उनको के राय नी छोड़ी है जैब कि साज़ना आगेश भी है परदान-मंत्री की कि इनसे किराया न लेकिन फ्राइबेट चोड़ो सरकारी भी नहीं छोड़े हैं किराया और दुकान्दारों को बहुत बुरी हम इसदिती हो गए और दिल्ली मार्केत में बंद़ हैं तो माल की भी कमी उगर कर फिर कपड़ा कैम अरगा यूता चबल और भी कई आइटम है जैसे बिसाते का ये वो मार्केट बड़ी मार्केटे नहीं खुली है तो इससे नुक्सानी हो रहा है दुकानदार हो उनके बाद आज ग्रीन जोन होने के बाद आपको छूटे मिली हैं कि दुकान खोल ने की तो क्या लगता आपको कितना अंतर और पहले और आज क के लिए भी आ रहे हैं और साधी का कपला ले जा रहे हैं सोस्यल डिस्टेंसिंग का पालन करके वो लोग साधियां कर रहे हैं अपना और यहां पर भी हमें थोड़ा सुरूम में अपने तब्दिली करनी बड़ी क्योंकि काफी संक्या में लोग अंदर घुज जा रहे थे कि कस्टुमर मतलब मिठाई मिठाई लेने ही नहीं आ रहा है तो बड़ाई डाउनफॉल है भी हमारे काम में पहले कि आप एक शाब पहले आप लोगों ने देखा ही होगा काम रहता ही था हमारी दुकान में पर बहुत कम है वे पार में तो देखे तो काफी वदलाव आया ह काफी दिक्कत का सामना भी करना पड़ रहा है और मार्केट में भी लोग काफी डर रहे हैं आने के लिए और काफी मतलब भीड़वार एकदम से पूरी जो भी थी पूरी सब कुछ खतम हो चुकी है और देखते हैं अभी आगे क्या होता है हम उसको पहले तो हम यूज करा रहे हैं उसके बाद हुएँ उनको लग-लग बिठा रहे हैं और जितना हो सके हम पहले अगर अंदर फोल सा जादा भीड़वार है तो ने कंबहार से रोक्तर रहे हैं की तो रूथ हों पाम कर रहे हैं कि आंदर दुकान में जादा भीड़वार ना हो इसलिए उनको अपने स्टोर में भी स्टोर से भी हम थोड़ा काम कर रहे हैं अगर ज्यादा थोड़ा सा भीड़बाल हो रही है तो मार्केट तो बहुत डल चल लिए भी मार्केट पा मतलब यह है कुस्टुमर अगर माल की डिमांड करता माल उपर से आनी पार है और रेड भी अभी इस्टी इन्होंने जैसे मूबाइल बढ़ा दिया गया है 12 से 20 परसेंट कर दिया गया है तो माल उपलब्द नहीं हो पार है और हमाने काफी परिशानिया इसमा हो रही है कि माल उपलब्द हमारे पास बिलकुल प्राप्त नहीं हो पार है तो हम इनसे कहेंगे कि यह माल आया है आने वाले वक्त में कुछ जादा ही और बदलावाएगा क्योंकि आदमी को इस समय खाद पदारत की जरूरत है नाके कपड़ों की और शादियों का सीजन होता है इस समय तो इस समय शादियों का सीजन मुलकुल खतम हो चुका है और मुझे नहीं लगता कि अब जो जividad को इस समय वाले शादियों कुछ जुका है और मुझे लगता है और क्योंक आद है आद है के अुछ 믹 जो इस समय शादियों का सीजनों Пदे जो तो है जो यहादियों के इस समय खांग को अ झाल